बालको प्रबंधन ने अक्टूबर और नॉवंबर 2006 के लिए 36 बालको कर्मियों को माह का श्रिष्ट कर्मचारी पुरसकार दे कर सम्मानित किया। इस मौके पर बालको अध्यक्ष श्री प्रमोस्तूरी ने कहा कि वह दिन दूर नहीं जम बालको कर्मियों की मेहनत और कर्तव परायनता से बालको की उत्वादन शमता दस लाग तन हो जाएगी। उन्होंने मल्दूर संगठोंनों द्वारा 14 दिसंबर 2006 को आयोजित देश्वियापी बंद में भाग न लेने पर बालको कर्मियों को पुरिस्क्रित करने की घोशना भिकी। अलोमिना कैंटीन में आयोजित महाका श्रिस्ट कर्मचारी पुरसकार वित्रन समारों के मुख्य अतिति बालको अध्यक श्री प्रमोस्तोरी थे। उन्होंने कहा कि बालको कर्मियों की मेहनत से जल्दी ही बालको की उत्पादन शमता 10 लाक तन हो जाएगी। और इससे अच्छा मौका और नहीं हो सकता कि वो सम्मान वो इज़त आपके परिवार्जन के सामने दी जाएगी। जिसकी वज़े से आज हमारा जो प्लांट है वो निरंतर उन्ती के पत्री और बढ़ता जा रहा है। आपके जानक्यारी के लिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि आप सब की मेहनत के बलपे वर्ष 2006 जो की अब इक खत्म होने को आ रहा है। जालकों के दियास में पहला साल ऐसा होगा जबकि हमारा उत्पादन मैक्सिमम हुआ। और डिसम्बर महीना खास कोड़ से ऐसा महीना है जबकि हम लोगों ने उत्पादन में नया किर्दिमान स्तापद किया। प्लांट वन में जो हम 310 तन रोज बनाया और प्लांट टू में जो हमने रोज का करीब 670-675 तन का टार्गेट था। पहली बार इस महीने में हम लोग पुरा करने जा रहे हैं और इसके लिए मैं आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई देना चाहता हूँ कि आप सब की मेंनत से ही ये सब सफ़न हुआ। और आपको ये जानके बहुत खुशी होगी कि मेरिम्मेट ने अभी बालकों को और आगे बढ़ाने के लिए कई निर्ने लिए हमारा इलुमिना प्लांट जो की अभी डही लाग तन का उत्पादन करता है हम लोग उसे चार लाग तन का उत्पादन करते के लिए मौडनाइजेक्शन का प्रोजेक्ट शुरूब कर रहे हैं उसके बाले मेरिम्मेट की तरफ से हरी चंड़ी बिल गए प्लांट बन स्मेंटर जो की 290 तन से भी कम उत्पादन करता था आज 310 तन बना रहा है और उनकी यह सोच है कि वो बहुत जल्दी 325 तन का रोज उत्पादन करी और उन्हें बहुत पेनद करी और आज उसका करण्ट जो है दिखिए 300 एंपियर पे चलता था किलो एंप पे आज 110-111 पे चलता तो हमारी दूसरी योजना जो मैनेजमेंट इस विक्रित करी वो यह है कि प्लांट वन का जो स्मेल्टन है एक लाग दस सदार से एक लाग पचीज राग पादन किया थे फैब्रीकेशन डिपार्टमेंट जिन्होंने की पिछले तीन माहिनों से लगा था मेनद कर रहे हैं लाग कि बादन बढ़ा रहे हैं बलकि क्वालिटी में भी बहुत सुधार हो रहे हैं वहाँ आपने देखा होगा कि अभी कितने नहीं नहीं से यंत्री भी लग रहे हैं और वहीं में हमने पिछले बहीं ने रिकॉर्ट होट रोल का जो था करीब 8500 टन का प्रोड़क्शन किया और वहाँ पे मेनेटमेंट ने एप्रूबल दिया कि हम होट रोल की जो कपैस्ट अभी है साथ हजार से बढ़ाके 2,00,000 टन का उस्फादल करीब यहीं नहीं इसके इलावा एक नया पावर प्रांट बारा सु मेगावाट का जो आपने सुना होगा वो भी बालखों में लग रहे हैं और इसके साथ-साथ एक और योजना में कारे कर रहे हैं कि बालखों में करीब 5,00,000 टन का एक और मैडिल का स्मेंटर भी लगाया जाए उसके उपर भी चर्चा चलिए तो मतलों कहने का यह है कि आप लोगों ने मेहनत की उसका फल यह है कि कंपनी निरंतर और आगे बढ़ती चलिए और आपकी मेहनत के बल पे और भगवान की दया से वो दिन जब बालको प्लांट एक मिलियन टांग प्रोडक्शन का प्लांट मैं जाए मैं खास्तोर से आप सब को धन्यवाद देना चाहूंगा दिसंबर महीने में जब 14 दिसंबर को पुरे भारत की स्ट्राइक कॉल की गए ट्रेट यूनियन की तरफ से उस ट्रेंग बालकों के सब करबचारियों ने अपनी कंपनी के जित को देखते हुए उस ट्राइक को पुरा विफल किया और पुरा काम पिया है उस दिन हमारा रिकार्ड उत्मादन हुआ और दिया जाएगा जिसकी जो है शर्माची और सब लोग मिलके डिसाइड करेंगे और दुफा सभी बालकों करमचारियों को दिया जाएगा करमचारियों ने सम्मान परिवारजनों के साथ ग्रहन किया एचारियों क्यआयों क्यिक क्या लेकाराण बैसे मुहें पहले है अग्जाश्य की घारिक तो लिए थान वाइटा है के माने अगलाएट से मुह आयए पहले से ने ज़्यादा मुश्मारेते हैं और ऐसा हासा कर्दिन के आगे लिए और बजब भी करता रहे और जिस तरह कर्पचारियों पुर्पर्साहित किया जा रहा है आगे इस तरह भुसाहित करते हैं